बोलिवूड वर्सस लोलिवूड बोलिवूड मुंबई में इस्तित हिंदी फिल्मा इंडस्टी को कहा जाता है वहीं लोलिवूड लाहोर पाकिस्तान में इस्तित फिल्मा इंडस्टी को कहा जाता है बोलिवूड की पहली फिल्मा थी राजा हरिश चंद्र वही लोल्यूड फिल्म इंडिस्टी की इस्ताबना सयद फकिर अहमद शाने की थी अब बात करते हैं इनके सबसे ज़्यदा पापुलर एक्टर की वही पाकिस्तान में सबसे पापुलर एक्टर है अब बात करते हैं इंडिस्टी के सबसे पापुलर एक्टरस के बारे में वही लोल्यूड में अईशा उमार इमान खान, माहिरा खान, रिमा खान, जिबा अक्टियार और बहुत सारी पापुलर एक्टरस है अब बात करते हैं इन दोनों ही फिल्मर इंडिस्टी के सबसे बेस्ट डाइरेक्टर की तो बोल्यूड के सबसे बहतरिन डाइरेक्टर है रोहित शिट्टी, राजकुमार, हिरानी, संजे लिला, बंसाली और करन जोहर जो की सबसे बेस्ट डाइरेक्टर है वही लोल्यूड के सबसे फेमस डाइरेक्टर है यासिर नवाज, सेम साज़द और इमरान खान, लोल्यूड के सबसे बहतरिन डाइरेक्टर है अब बात करते हैं इन दोनों इंडिस्ट्री में हर साल कितनी मोवी बनती है, तो देखो इंडिया में तो हर साल करीबन 2000 से भी ज़्यादा मोवी बनती है, लेकिन अकेले ही बोल्यूड में करीबन 200-300 मोवी हर साल बन जाती है, वही लोल्यूड में हर साल करीबन 60 मोवी के कर बनती है अब बात करते हैं इन इंडस्ट्री के सबसे ज़दा कमाई करने वाली मूवी के बारे में तो बोली उट की सबसे ज़दा कमाई करने वाली फिल्म है दंगल इसने करीबं दोजार इक्षिस करोड़ रुपे की कमाई की थी वही लोली उट की सबसे ज़दा कमाई करने बात करते हैं दोनों इंडश्टी के सबसे अमीर एक्टर के बारे में बोलीवड के सबसे अमीर एक्टर है शारू खान जनकी नेटवर्थ करिबन 5960 करोड रुपे से भी जादा है वहीं पाकिस्तान के सबसे अमीर एक्टर है शानशाई जिनकी नेटवर्थ करिबन 100 करोड रुपे से भी उपर है अब बात करते हैं इन दोनोई फिल्म इंडिस्ट्री के हाइस्ट पेड एक्टर के बारे में तो बोलीवड में सबसे ज़्यदा फिश चार्ज करने वाले एक्टर है शारू खान जो अपनी हर एक मूवी के लिए करीबन 100 करोर रुपई फिश लेते हैं वहीं पाकिस्तान के 77 फिश चार्ज करने वाले एक्टर है फवाद खान जो अपनी हर एक मूवी के लिए करीबन 2 करोर रुपई की फिश चार्ज करते हैं तो आपकी फेड़ेट फिल्म इंडिस्ट्री कोन से है मुझे कमेंट करके जरूर बताना और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लेज वीडियो को लाइक जरूर कर देना